Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं आपके सामने एक टॉपिक लेके आया हूँ, that is India के प्रेसिडेंट पर ये टॉपिक है, that is droupadi murmu. Okay, आपको पता होगा droupadi murmu 2024 में किसी वजह से न्यूज़ में रहती हैं, कुछ वो इनॉग्रेशन करती हैं या कोई ऐसी एक्टिविटीज़ जो हमारे देश की प्रेसिडेंट ने की है और वो एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। ओके, तो क्वेश्चन किस तरह आएगा वो भी मैं आपको बताऊंगा और कौन से टॉपिक की वजह से droupadi murmu जी 2024 में न्यूज़ में है वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो लेक्चर को एंड तक देखिएगा, मेरा मानना है इस लेक्चर से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर ही आपको देखने को मिलेगा। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। अ, सबसे पहली चीज जो न्यूज़ में थी regarding president of India Droupadi Murmu ji के नाम पर, that is president of India Droupadi Murmu ji ने प्रेजेंट किया है स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड 2023। तो ये पूछा जाता है ये अवार्ड किसने दिया है, तो ध्यान रखिए देश की प्रेसिडेंट ने अवार्ड दिया है, है ना। ये फंक्शन ऑर्गेनाइज किया था ministry of housing and urban affair ने न्यू दिल्ली में। ओके, और कब ऑर्गेनाइज हुआ था बता देता हूं मैं आपको, इलेवेंथ जैन 2024 में फंक्शन ऑर्गेनाइज होता है। तो प्रेसिडेंट ने ये अवार्ड्स दिए स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड 2023। इसमें रैंक 1 पर, मतलब जिस सिटी की पॉपुलेशन मोर देन 10 लाख है उस पर रैंक 1 पर दो सिटीज आई हैं, एक है इंदौर और दूसरी है सूरत। सूरत गुजरात में है, इंदौर मध्य प्रदेश में है। ये दोनों ही रैंक 1 पर थे, मतलब शेयर्ड किया उन्होंने, ज्वाइंटली अवार्ड मिला क्लीनेस्ट सिटी टाइटल का। याद रखिएगा मोर देन 10 लाख पॉपुलेशन में इन दोनों सिटीज़ को ये अवार्ड मिला है। और इंदौर को तो सेवेंथ टाइम कंजिक्यूटिव रैंक 1 पर है इंदौर। याद रखिएगा कितने पिछले 7 साल से इंदौर रैंक 1 पर रह रहा है, जब से ये इंडेक्स चालू हुआ है। याद रखिए रैंकिंग चालू हुई है, ये अवार्ड चालू हुए हैं, इंदौर रैंक 1 पर ही है। क्लीनेस्ट सिटी अमंग इंडिया, याद रखिएगा मोर देन 10 लाख पॉपुलेशन में। और कौन सा स्टेट टॉप किया है इन टर्म्स ऑफ क्लीनलीनेस, तो स्टेट के टर्म्स में महाराष्ट्र रैंक 1 पे। तो कंफ्यूज मत होइएगा, ये आपसे पूछ सकते हैं कि रैंक 1 पे कौन था, that is Maharashtra. Okay, और अगर मैं पूछूं ले, लेस देन 1 लाख पॉपुलेशन में कौन है रैंक 1 पे, तो सासवाद महाराष्ट्र में जगह है, याद रखिए जो रैंक 1 पर है in terms of less than 1 lakh. Okay, but more than 10 lakh पे इंदौर एंड सूरत, और ओवरऑल स्टेट में महाराष्ट्र है। और ये अवार्ड किसने दिया है, president droupadi murmu जी ने, इसलिए ये फंक्शन और ये अवार्ड इंपॉर्टेंट हो जाता है। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, आदि महोत्सव 2024 ये क्या है? देखिए इसको भी droupadi murmu जी ने इनॉग्रेट किया है। आदि महोत्सव को आप कह सकते हैं नेशनल ट्राइबल फेस्टिवल आदि महोत्सव 2024, मतलब एक तरीके से नेशनल ट्राइबल फेस्टिवल है। इससे इंडिया का जो ट्राइबल कल्चर है, ओके, उसको नेशनल स्टेज में रिप्रेजेंट किया जाता है इस फंक्शन के थ्रू। ओके, और ये major Dhyanchand national stadium new Delhi में ऑर्गेनाइज हुआ, तो ये भी न्यूज़ में आ जाता है। उसको इनॉग्रेशन कौन किया है, that is droupadi murmu जी ने। ओके, और इस फंक्शन की अगर बात करूँ तो हर साल ट्राइफेड जो है वो याद रखिएगा under ministry of tribal affair इस फंक्शन को ऑर्गेनाइज करता है, that is national tribal festival Adi Mahotsav. Okay, तो ये न्यूज़ में पूछ सकते हैं इसको इनॉग्रेट किसने किया है, ऑप्शन आपको दे देंगे vice president, president, prime minister, तो answer would be president. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं। नेक्स्ट आप यहाँ पर एक पर्सनालिटी को दे रहे हैं, पर्सनालिटी को देख रहे हैं, इनको अभी रिसेंटली एक मेडल दिया गया है, वो मैं आपको बताता हूं। मेडल का नाम क्या है, मेडल है विशिष्ट सेवा मेडल, और ये मेडल दिया है देश की president droupadi murmu जी ने। किसको दिया है, याद रखिएगा हविलदार, that is havildar वरिंद्र, सॉरी, हविलदार वरिंदर सिंह, ओके, यानी कि हविलदार वरिंदर सिंह जो है उनको ये अवार्ड मिला है विशिष्ट सेवा मेडल अवार्ड। और किसने दिया है? droupadi murmu जी ने दिया है ये अवार्ड। और ये मैं आपको खास बात बताऊं किस लिए दिया है, फॉर डिजाइनिंग मल्टीपर्पज ऑक्टोकॉप्टर। अब आप कहेंगे मल्टीपर्पज ऑक्टोकॉप्टर क्या है, इसके लिए उनको अवार्ड मिला। आप यहाँ पर देख सकते हैं एक ड्रोन जैसा आपको कुछ दिख रहा होगा, बिल्कुल ये एक ड्रोन है। याद रखिएगा मल्टीपर्पज ऑक्टोकॉप्टर जो है नाम से पता चला मल्टीपर्पज है, मगर इसका काम सिर्फ सर्विलियंस का नहीं है। याद रखिएगा ये ऐसे ऑपरेशन भी परफॉर्म कर सकता है, मतलब ग्रेनाइट अगर ड्रॉप करना हो कहीं पर तो ग्रेनाइट ड्रॉप कर देगा, ठीक है, एरियल अटैक कर सकता है, वेपन्स ए के फोर्टी सेवन वगैरह इसमें अपलोड कर सकते हो। तो इसमें याद रखिए मल्टीपर्पज ये ऑक्टोकॉप्टर जो एक ड्रोन है वो यूज होगा। और इसके लिए याद रखिएगा ये डिजाइन किया है किसने, that is हवलदार वरिंदर सिंह ने, इसलिए इनको ये कौन सा मेडल मिला है, विशिष्ट सेवा मेडल, जो कि देश की प्रेसिडेंट ने दिया है। तो आपसे ही पूछ सकते हैं मेडल किसको मिला है, ठीक है, या ये मेडल किसने दिया है, तो देश की प्रेसिडेंट ने ये मेडल दिया है इनको। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज़ में आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है droupadi murmu जी को आप यहाँ पर देख रहे हैं, उन्होंने रिसेंटली अपॉइंट किया है ए एस राजीव को। क्या अपॉइंट किया है? Vigilance commissioner in the central vigilance commission, मतलब विजिलेंस कमिश्नर अपॉइंट हुए हैं सेंट्रल विजिलेंस कमीशन में। नाम याद रखना, अभी रिसेंटली पूछ सकते हो कौन अपॉइंट हुए हैं, तो अरे ए एस राजीव अपॉइंट हुए हैं, ठीक है। आप मुझे बताइए at present who is the central vigilance commissioner, vigilance central vigilance commissioner कौन है ये आप बताइए। विजिलेंस कमिश्नर तो अभी मैंने बता दिया ए एस राजीव अपॉइंट हुए हैं, बट सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर कौन है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, क्योंकि वो भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। बट अभी रिसेंटली 2024 में विजिलेंस कमिश्नर अपॉइंट हुए, इसलिए मैंने आपको बता दिया है। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट droupadi murmu जी से रिलेटेड क्या न्यूज़ में है, पर्पल फेस्ट। ये पर्पल फेस्ट क्या होता है बताता हूँ। ये पर्पल फेस्ट को भी इनॉग्रेट किया है droupadi murmu जी ने, ओके, और ये इनॉग्रेट किया गया है अमृत उद्यान में, जो कि राष्ट्रपति भवन है, वहां पर ये इनॉग्रेशन हुआ है। और राष्ट्रपति भवन सबको पता है न्यू दिल्ली में है, ओके। और ministry of social justice और एम्पावरमेंट जो है वो नोडल मिनिस्ट्री है इस, पर्पल फेस्ट के लिए, ओके। इस पर्पल फेस्ट में होता क्या है, मतलब ये जो दिव्यांगजन होते हैं उनके लिए ये पर्पल फेस्ट ऑर्गेनाइज किया जाता है, ओके। तो याद रखिएगा यहाँ पर इस कल्चरल इवेंट में क्या होगा, droupadi murmu जी को इंटरेक्ट कराया जाएगा दिव्यांगजन से, ओके। तो जो, जिनको आप विकलांग कहते हैं एक तरीके से, दिव्यांगजन, उनको हम नया नाम दिया हमने दिव्यांगजन, उनसे इंटरेक्शन होगा droupadi murmu जी का। तो क्वेश्चन पूछ सकते हैं पर्पल फेस्ट कहाँ हुआ है, तो आंसर वुड बी न्यू दिल्ली। और कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर, कौन नोडल मिनिस्ट्री होती है, ये भी क्वेश्चन आ सकता है, तो ये आपको याद रखना है, ओके। नेक्स्ट, droupadi murmu जी ने इनॉग्रेट किया है थर्टी सेवेंथ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये, thirty seventh Suraj Kund international craft मेला 2024, जो कि फरीदाबाद हरियाणा में इनॉग्रेट किया। किसने किया है? प्रेसिडेंट ने किया। तो पूछ सकते हैं कौन से एडिशन का था, थर्टी सेवेंथ एडिशन था, कहाँ हुआ है? फरीदाबाद में, हरियाणा में हुआ है।
इस बार का थीम स्टेट क्या था? क्राफ्ट मेला का एक थीम स्टेट होता है, तो इस बार का थीम स्टेट याद रखिए गुजरात था, वेरी इंपॉर्टेंट। और याद रखिएगा पार्टनर नेशन, पार्टनर कंट्री या पार्टनर नेशन कौन था, तो तंजानिया। तो याद रखिए तंजानिया जो था वो पार्टनर नेशन था। तो ये आपसे मेरा मानना है आने के चांसेस इस वाले टॉपिक के थोड़े ज़्यादा हैं। कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए तंजानिया की कैपिटल क्या है, ठीक है, अफ्रीका की कंट्री है तंजानिया, आपको मुझे उसकी कैपिटल जो है वो कमेंट बॉक्स में मेंशन करनी है। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। droupadi murmu जी ने इनॉग्रेट किया है Kaushal Bhavan, of course skill development के लिए होगा। कौशल भवन एक नई बिल्डिंग है ministry of skill development entrepreneurship की इन न्यू दिल्ली। तो ये सीधा पूछ सकते हैं कौशल भवन अभी रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया बाय प्रेसिडेंट, कहाँ इनॉग्रेट किया गया? तो answer would be New Delhi में। स्किल डेवलपमेंट याद रखिए, स्किल डेवलपमेंट इंटरप्रेनर की मिनिस्ट्री की याद रखिए कि नई बिल्डिंग है जो एग्जाम में आने के चांसेस अगेन इंपॉर्टेंट है इसके भी। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। आप यहाँ पर देखिए मेजर सौम्या शुक्ला जी जो हैं, ओके, उन्होंने अनफर्ल किया है national flag upon the arrival of president Droupadi Murmu at the Kartavya Path on Republic Day 2024। ठीक है, सबसे पहले फ्लैग को होस्ट नहीं किया है, ये एक वर्ड को ध्यान रखना, अनफर्ल किया है। आप कहेंगे ये अनफर्ल्ड क्या होता है, याद रखिएगा अनफर्ल्ड मतलब होता है कि होस्टिंग का मतलब क्या होता है, आपने कभी देखा होगा होस्टिंग, नीचे फ्लैग रहता है, इसको आप ऐसे खींचते हो, फ्लैग ऊपर जाता है और फिर उसको खींच देते हो तो फ्लैग होस्ट हो जाता है। ठीक है, इसे कहते हैं फ्लैग होस्टिंग। ठीक है, और फ्लैग अनफर्ल्ड का मतलब क्या होता है, याद रखिए फ्लैग जो रहता है पहले से ही ऊपर बंधा रहता है, ठीक है, बस आपको इसको खींचना रहता है। ठीक है, मतलब ये नीचे से ऊपर नहीं जाता, पहले से ही ऊपर रहता है। तो अगर आप, तो याद रखिएगा फ्लैग होस्टिंग अलग चीज़ हो गई, फ्लैग को अनफ्लर्ल करना अलग हो गया। ठीक है, यहाँ पर ऐसे नीचे से ऊपर नहीं जा रहा, पहले से ही ऊपर रहता है। ठीक है, तो याद रखिए अभी मेजर सौम्या शुक्ला ने अनफ्लर्ल किया है, ना कि होस्ट किया है। ओके, और कब किया उन्होंने, जब president droupadi murmu जी, याद रखिएगा उनके अराइवल पे ये चीज़ किया है। ठीक है, तो पूछ सकते हैं किसने किया है, तो answer would be major Saumya Shukla ji ने। ओके, और जनरली आप देखिए देश में जब इंडिपेंडेंस डे होता है, ठीक है, इंडिपेंडेंस डे और रिपब्लिक डे, इंडिपेंडेंस डे में प्राइम मिनिस्टर जो होते हैं वो फ्लैग को होस्ट करते हैं, मतलब ऐसे नीचे से खींचते हैं, फ्लैग ऊपर जाता है और फिर खुल जाता है। और रिपब्लिक डे में आप देखेंगे प्रेसिडेंट फ्लैग को अनफर्ल करता है, जनरली ये होता है। ठीक है, तो ये मैं आपको बता रहा हूँ होस्टिंग और अनफर्ल में डिफरेंस क्या होता है। ठीक है, ये बहुत कम लोग बताते हैं, बट मैंने आपको बता दिया, आपको काम आएगा। इंडिपेंडेंस डे में मैंने बताया होस्टिंग होती है और अनफर्ल जो होता है वो होता है रिपब्लिक डे में। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आते हैं। droupadi murmu जी ने अप्रूव किया है गैलेंट्री अवार्ड, कितने लोगों को पूछ सकते हैं इस रिपब्लिक डे में कितने लोगों को गैलेंट्री अवार्ड्स मिले हैं, तो आंसर है 80 आर्म फोर्स पर्सनल को सेवेंटी फिफ्थ रिपब्लिक डे 2024 में 80 आर्म पर्सनल को गैलेंट्री अवार्ड दिया गया। तो पूछा कितने लोग को मिला है, तो आंसर वुड बी 80 पर्सन। ओके, आगे बढ़ते हैं next, president president Droupadi Murmu ji ने इनॉग्रेट किया है fifth edition of Meghalaya games, Meghalaya games in Tura. Tura Meghalaya में जगह है, वहां पर fifth edition of Meghalaya games को इनॉग्रेशन किया है। तो पूछा सकता है किसने इनॉग्रेट किया, तो answer would be Droupadi Murmu ji ने इनॉग्रेट किया है। ओके, मेघालय के गवर्नर कौन है, या आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए मेघालय के गवर्नर कौन है, मेघालय के सीएम कौन है और मेघालय में कितनी लोकसभा सीट्स हैं। ये तीन चीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताएंगे। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। आप यहाँ पर आ, सतनाम सिंह संधू जी को देख रहे होंगे, ये कौन है? अभी रिसेंटली न्यूज़ में इसलिए आ गया क्योंकि president droupadi murmu जी ने इनको नॉमिनेट किया है राज्यसभा की सीट के लिए। आपको पता होगा कि राज्यसभा में ट्वेल्व पर्सन ऐसे होते हैं जिनको राष्ट्रपति जो होता है वो नॉमिनेट करता है, ठीक है। तो अभी एक जगह खाली हो गई थी, उसकी जगह उन्होंने सतनाम सिंह संधू जी को, जो कि वाइस चांसलर हैं, बता दूं मैं आपको, चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी के एक एजुकेशनलिस्ट हैं, ओके, इनको अभी राज्यसभा की सीट दी गई है सतनाम सिंह संधू जी को। किसने? अभी प्रेसिडेंट इनको नॉमिनेट किया है। ओके, तो याद रखिए कितने मेंबर्स नॉमिनेट किए जाते हैं, टोटल ट्वेल्व मेंबर्स नॉमिनेट किए जाते हैं राज्यसभा में, ठीक है। अब किस किस फील्ड में किए जाते हैं ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि राज्यसभा में जो नॉमिनेशन होता है चार ट्वेल्व मेंबर्स का, वो किस फील्ड में होता है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, क्योंकि मैं ऑलरेडी ये चीज़ पॉलिटी की क्लासेस में पढ़ा चुका हूँ। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आते हैं। प्राइम मिनिस्टर जो है, याद रखिएगा, रिपब्लिक ऑफ गुयाना के, गुयाना आप सबको पता होगा साउथ अमेरिका की एक कंट्री है गुयाना, उसके प्राइम मिनिस्टर हैं जिनका नाम है मार्क फिलिप्स। अभी ये इंडिया की विजिट पे थे और इस पर उन्होंने याद रखिए हमारे देश की प्रेसिडेंट से मुलाकात की, मतलब droupadi murmu जी से उन्होंने मुलाकात की। तो आप देख सकते हैं दोनों बैठे हुए हैं। तो पूछ सकते हैं अभी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने गुयाना के प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात की, प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या था? तो याद रखिए मार्क फिलिप जो है वो उसका उनका नाम है। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है, आप यहाँ पर दोनों की इमेज देख सकते हैं, दोनों हैं कौन बता दूं, ये तो हमारे देश की president droupadi murmu जी हैं, उनके साथ साथ ये फ्रांस के प्रेसिडेंट हैं, ओके, जिनका नाम क्या है, एमनुअल मैक्रोन। ओके, अभी seventy fifth Republic Day 2024 celebrate किया गया, उसमें हमारे चीफ गेस्ट जो थे वो प्रेसिडेंट ऑफ फ्रांस थे जिनका नाम है एमनुअल मैक्रोन। ओके, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने रिसीव किया है एमनुअल मैक्रोन को, ठीक है, जो फ्रांस के प्रेसिडेंट हैं, एट राष्ट्रपति भवन, ओके, 26 जनवरी 2024 में। तो अभी मैंने बताया आपको गेस्ट थे, तो देख सकते हैं दोनों एक साथ आ रहे हैं। ओके, तो that is why ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि रिपब्लिक डे में चीफ गेस्ट कौन थे। Okay, next this is very important, twenty second Jan twenty twenty four को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार, तो नाम देखिए, नाम देखिए यहाँ पर प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार, तो पूछ सकते हैं ये अवार्ड देता कौन है, तो आप सोचेंगे राष्ट्रपति प्रधानमंत्री लिखा हुआ है तो ये अवार्ड देते होंगे प्राइम मिनिस्टर, बट नहीं, याद रखिएगा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है वो प्रेजेंट करती है प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार। अभी 2024 में 19 चिल्ड्रंस को दिया गया है, ठीक है, ये फंक्शन न्यू दिल्ली में ऑर्गेनाइज किया गया और 19 चिल्ड्रंस को मिला है, that is very important. पूछ सकते हैं कितने चिल्ड्रंस को मिला है, तो आंसर है 19 चिल्ड्रंस। ओके, नेक्स्ट आप यहाँ पर देख रहे हैं zoological survey of India, that is Z S I, zoological survey of India ने अभी एक नई मेराइन स्पीशीज फाउंड की है जिसका नाम है head shield sea slug. Okay, और ये स्पीशीज जो है इसमें रबी रेड स्पॉट भी है इसके स्पीशीज में। ओके, जिन्होंने इसको डिस्कवर की है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने वेस्ट बंगाल और उड़ीसा के कोस्ट से, और इसका नाम उन्होंने नामकरण रखा है और देश की president droupadi murmu जी के नाम पर उसका नाम रखा गया है। ठीक है, तो इसका नाम क्या रखा गया है, इस नाम रखा गया रखेगा मेलानोक्लेमिस द्रौपदी, याद रखिए मेलानोक्लेमिस द्रौपदी। तो पूछ सकते हैं मेलानोक्लेमिस द्रौपदी ये अभी न्यूज में है, ठीक है, ये है क्या, तो याद रखिए अच्छा हेड शील्ड सी स्लग जो है याद रखिए मैराइन स्पीशीज है जो अभी रिसेंटली फाउंड की गई, अराउंड सेवन एम एम की इसकी साइज होती है। तो ओके, और अभी इनके देश के प्रेसिडेंट के नाम पर उनका नाम रखा गया, that is why this species is in news. इसके चांसेस थोड़े एग्जाम में ज़्यादा हैं तो इसको ज़रूर गो थ्रू करना। ओके, और लास्ट जो है that is विविधता का अमृत महोत्सव 2024। विविधता मतलब डाइवर्सिटी, बिल्कुल। तो ये अभी प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट जो है droupadi murmu जी, उन्होंने इनॉग्रेट किया है विविधता का अमृत महोत्सव। ठीक है, ये एक तरीके से कल्चरल इवेंट था जहां पर richness of north east India को दिखाया गया है। याद रखिएगा, it's a cultural unveiling the richness of north east India, north east India culture को दिखाया गया। और ये फंक्शन विविधता का अमृत महोत्सव हुआ कहाँ है, न्यू दिल्ली में। ओके, तो पूछ सकते हैं आपसे कि विविधता का कल्चरल महोत्सव जो है वो कहाँ, अमृत महोत्सव ये कहाँ हुआ है 2024 में, तो आंसर वुड बी न्यू दिल्ली। और याद रखिए यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट के इंडिया, नॉर्थ ईस्ट इंडिया के कल्चर को रिप्रेजेंट किया गया है। ओके, तो ये थी देश की president droupadi murmu जी, जिसकी वजह से ये इस साल अभी तक में न्यूज़ में रही। और मैंने सारी चीज़ें बताई, मेरा मानना है एक क्वेश्चन आपको ज़रूर इस टॉपिक से देखने को मिलेगा, चाहे वो सूरज कुंड से आ जाए, चाहे वो मेराइन स्पीशीज से आ जाए। तो एक बार इसको गो थ्रू कर लेना, इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा। ऐसे लेक्चर्स आपको पसंद आते हो जहाँ पे कम टाइम पे ज़्यादा प्रिपरेशन कर पाते हो, है ना, किसी भी टॉपिक पर, तो आप हमें कोई डोनेट करना चाहते हो तो ये हमारा क्यूआर कोड है, फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे नंबर भी मेंशन है। If you want to donate आप डोनेट कर सकते हो। बजा देखिए डोनेशन जो होती है एक वॉलंटरली डोनेशन होती है, it's not a compulsory donation. अगर आपका मन करे, if you want to help to us तो आप कर सकते हैं। अगर आप नहीं कर सकते, यू आर नॉट कैपेबल, कोई बात नहीं, आप वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, उससे भी हमारी हेल्प होती है। ओके, तो ये जो लेक्चर आपने देखा बड़ा एग्जाम पर्सपेक्टिव से था। इसकी पीडीएफ टेलीग्राम में मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप कहेंगे सर करंट तो आपने करा दिया, ये वाला टॉपिक करा दिया, but what about the subjects, क्योंकि सब्जेक्ट्स बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसे इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है। ओके, इकोनॉमिक्स में कहाँ से पढ़ें, ठीक है, देख सकते हैं आप, हम अपने हैंड रिटन नोट्स प्रोवाइड करते हैं सारे सब्जेक्ट के, चाहे वो इकोनॉमिक्स आप बोलिए, चाहे बायोलॉजी साइंस में आप बायो बोलिए, सब चीज़ों के याद रखिएगा नोट्स हैंड रिटन नोट्स हैं। क्या है ये हैंड रिटन नोट्स है, ये हम प्रोवाइड करते हैं। कम टाइम है तो आप इसका सॉफ्ट कॉपी ऑर्डर कर सकते हैं, ठीक है, आपके घर सॉफ्ट कॉपी में हम प्रोवाइड कर देंगे। इवन हिस्ट्री भी आप देख सकते हैं, मॉडर्न हिस्ट्री, ठीक है, ये सारे नोट्स अगर आपको मिल जाते हैं, याद रखिए करंट अफेयर्स के साथ साथ, तो एग्जाम क्रैक करना बहुत आसान होगा। कम टाइम बचा है। ओके, यूपीएससी का फॉर्म आपको पता है ट्वेल्थ मार्च तक आप भर सकते हैं। अब यूपीएससी प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपके लिए नोट्स इंपॉर्टेंट है। अगर आप स्टेट सर्विसेज की कर रहे हैं, अभी बहुत सारे स्टेट्स के नोटिफिकेशंस भी आ गए हैं, एसएससी वगैरह के भी आ गए हैं, इस टाइम पे आपको नोट्स और क्लासेस की जरूरत पड़ेगी, याद रखिएगा। तो आप हमारे एप्लीकेशन, याद रखिए लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, यहाँ पे हमारा कोर्स है, यहाँ वीडियो लेक्चर Hardcopy दोनों हम देंगे, Hardcopy घर आपके पहुँच जाएगा। आप सिर्फ चाहते हो नोट्स लेना, फॉर एग्जाम्पल आपका टाइम कम है और आपको बस गो थ्रू करना है नोट्स को, तो आप नीचे मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, इस पर आप कॉन्टैक्ट करिए, मैं आपको नोट्स के बारे में भी बता दूंगा, आप नोट्स डायरेक्टली भी बाय कर सकते हैं। प्लस याद रखिएगा आपको अगर दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि अगर आपको आप हमारे एप्लीकेशन में जाते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो वहाँ जाकर आप याद रखिए हमारी क्लासेस को भी देख सकते हैं एग्जाम पर्सपेक्टिव से, सारे सब्जेक्ट्स की classes, other polity, history, geography, mains, pre, सबकी क्लासेस आपको मिलेंगी एग्जाम पर्सपेक्टिव से, आप उनको गो थ्रू कर सकते हैं। यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो या अदर एग्जाम्स की, एक बार आप एप्लीकेशन को विजिट करो या आप मुझसे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं, नंबर मेंशन है नोट्स के लिए, याद रखिएगा। यूपीएससी की तैयारी करो, pre, mains, answer writing, life time access, optional, सब कुछ मिलेगा आपको। मैंने इसके इसका लिंक, इस कोर्स का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, एक बार जाकर आप चेक कर लो, तो ओके सैम्पल्स वगैरह आप देख लो। इफ यू लाइक इट आपके घर पे कोरियर हो जाएगा, ऑल ओवर इंडिया ये फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं। तो बेस्ट टाइम है आपको, याद रखिए कम टाइम पे जल्दी प्रिपरेशन करनी है तो आप सही चैनल में आए हो। अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा तो एक बार जाकर Playlist चेक कर लो, अदर वीडियोस चेक कर लो, कितने काम के लेक्चर्स हैं और ऐसे ऐसे लेक्चर्स हैं जो अदर आपको यूट्यूब चैनल्स में भी नहीं मिलेंगे। ओके, इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो। कोई डाउट क्वेरी है तो भी आप हमको कमेंट बॉक्स में मैसेज करके आप बता सकते हो। ओके, प्लस इवन आप हम मैंने आपको नंबर दे रखा है अपना, आप उस पर कॉन्टैक्ट करिए, कोई डाउट क्वेरी हम आपकी प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करेंगे। ओके, और प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए कि हमारे देश की प्रेसिडेंट जो है, ठीक है, उन वो किस लिए न्यूज़ में थी, उनके बारे में आप सबको पता होना चाहिए। Okay, so thank you everyone, जय हिंद, जय भारत।